हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम उत्तराखंड का राजनीतिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक इतिहास पुस्तक जो कि घनश्याम जोशी जी के द्वारा लिखित है, उस बुक में कुछ साढ़े तीन सौ के आसपास महत्वपूर्ण प्रश्न दिए गए हैं, उनके 92 प्रश्नों के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, इससे पहले मैं आपको घनश्याम जोशी की पुस्तक के 92 से लेकर के लगभग लगभग 200 तक के प्रश्नों को करा चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, एक घंटे के आसपास की वीडियो है, आपको सर्च करने पे मिल जाएगी हमारे ही चैनल पे। और आज की इस वीडियो में हम पहले एक से लेकर बयानवे तक के क्वेश्चंस पढ़ेंगे जो कि हमारे बचे हुए हैं, और इसका जो अगला पार्ट आएगा उसमें हम फिर 200 से आगे के प्रश्न जो कि इस लेसन में हमारे बचे हुए हैं उनको कंप्लीट कर देंगे। और टोटली आपके घनश्याम जोशी जी की पुस्तक के पीछे जितने भी महत्वपूर्ण आपके प्रश्न दिए गए हैं इनको हम कवर अप कर लेंगे और इसके इंटरनली नोट्स फिर हम बाद में वन लाइनर के तौर पर पढ़ते हुए चलेंगे। तो वीडियो पसंद आती है दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी वीडियो को जरूर शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। और आज का हमारा पहला प्रश्न है दोस्तों कि उत्तराखंड राज्य कब अस्तित्व में आया। और ये सभी प्रश्न दोस्तों बेसिक लेवल के प्रश्न है, लेकिन यूके ट्रिपल एस सी यहाँ से प्रश्न पूछ देता है। बहुत बार ऐसा हुआ है कि घनश्याम जोशी जी की किताब से उसने हूबहू प्रश्न पूछ लिए हैं, तो एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रह सकती है आपके लिए ये वीडियो। तो उत्तराखंड राज्य कब अस्तित्व में आया सभी लोगों को बताया दोस्तों, 9 नवंबर सन 2000 ईस्वी को उत्तराखंड राज्य अस्तित्व में आया। इसी कारण उत्तराखंड राज्य स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? 9 नवंबर को मनाया जाता है। और भारतीय गणतंत्र के 27वें राज्य के रूप में हमारा उत्तराखंड राज्य की स्थापना हुई थी 9 नवंबर सन 2000 को, और हिमालयी राज्यों के क्रम में ग्यारहवें राज्य के रूप में। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड है देश का सत्ताईसवां राज्य, आप लोगों को याद होना चाहिए। अभी वर्तमान में भारत में कितने राज्य हैं? 28 राज्य हैं। और कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। लेकिन अगर आपसे पूछा जाता है कि उत्तराखंड राज्य का गठन भारतीय गणतंत्र के सत्ताईसवें राज्य के रूप में हुआ था, लेकिन वर्तमान में कौन सा राज्य है भारत, उत्तराखंड हमारा? क्योंकि छब्बीसवां राज्य, क्योंकि जम्मू कश्मीर अभी केंद्र शासित प्रदेश उसे बना दिया गया है। तो वर्तमान में छब्बीस, लेकिन छब्बीस वाला आपसे प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। नॉर्मली पूछा जाता है कि उत्तराखंड देश का कौन सा राज्य है, तो सत्ताईसवां राज्य है। अगला प्रश्न, उत्तराखंड राज्य का गठन हुआ किसके तहत हुआ? तो संविधान की धारा तीन के तहत हमारा क्या हुआ, उत्तराखंड राज्य का गठन हुआ था। कब? संविधान की धारा तीन के तहत। अगला प्रश्न, उत्तराखंड किस राज्य का भाग है? तो उत्तराखंड दोस्तों हमारा उत्तर प्रदेश का भाग है, आपको ज्ञात होना चाहिए। और उत्तर प्रदेश से ही अलग करके 9 नवंबर सन 2000 को उत्तरांचल नाम से हमारा एक नया राज्य बनाया गया था, जो कि हिमालयी क्रम में ग्यारहवां राज्य था। तो उत्तर प्रदेश से अलग करके हमारा उत्तराखंड बना है। उत्तराखंड का गठन किस समिति की सिफारिश पर हुआ था? तो उत्तराखंड के गठन हमारा कौशिक समिति की सिफारिश पर माना जाता है, ठीक है। और एक कौशिक समिति की स्थापना कब हुई थी? तो 4 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को कौशिक समिति की स्थापना होती है और कौशिक समिति के अध्यक्ष कौन थे? ये थे रमाशंकर कौशिक जी। कौन थे? रमाशंकर कौशिक जी इसके अध्यक्ष थे। कौशिक समिति ने कितने मंडल बनाने का प्रस्ताव दिया था? तीन मंडल बनाने का प्रस्ताव दिया था। कितने जिले बनाने का दिया था? तो आठ जनपद बनाने का प्रस्ताव दिया था। याद रखना आपको, कहीं कहीं आपको ये चौदह भी मिल जाएगा, लेकिन एक्यूरेटली में आपको आठ ही याद रखना है। तो कौशिक समिति की सिफारिश पर उत्तराखंड राज्य का गठन हुआ और कौशिक समिति का गठन किसके द्वारा किया गया था? अगला प्रश्न है, तो मुलायम सिंह यादव जी के द्वारा कौशिक समिति का गठन किया गया था। ठीक है, कौशिक समिति के अध्यक्ष कौन थे? रमाशंकर कौशिक जी थे। चार जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को कौशिक समिति की स्थापना हुई थी। अब बहुत सारी किताबों में कौशिक समिति की स्थापना 1993 भी दी गई दोस्तों, तो इसे आप काट के चार जनवरी 1994 कर लीजिए। ठीक है, तीन मंडल की सिफारिश की थी, आठ जनपदों की इसने सिफारिश करी थी। ठीक है, अगला प्रश्न है, कौशिक समिति कब बनाई गई थी? तो उन्नीस सौ चौरानवे में बनाई गई थी, याद रखना है आपको। ठीक है, और कौशिक समिति के साथ साथ दोस्तों एक समिति और बनाई गई थी क्या? बड़थ्वाल समिति या बड़थ्वाल समिति। ठीक है, और ये बड़थ्वाल समिति के अध्यक्ष कौन थे? ये थे विनोद बड़थ्वाल। कौन? विनोद बड़थ्वाल बड़थ्वाल समिति के अध्यक्ष थे। और इसका गठन कब किया गया था? नाइनटीन नाइनटी फोर, उन्नीस सौ चौरानवे में ही बड़थ्वाल समिति का भी गठन किया गया था। उत्तराखंड राज्य या नई राज्य के गठन से संबंधित ही हमारी बड़थ्वाल समिति भी थी। अगला प्रश्न है, किस सरकार ने उत्तराखंड राज्य का प्रस्ताव सर्वप्रथम विधानसभा में पास किया था? तो मुलायम सिंह यादव जी की सरकार ने राज्य का प्रस्ताव सर्वप्रथम विधानसभा में पारित किया था। ठीक है, अब यहीं से दोस्तों कुछ प्रश्न हमारे हैं। चलो ये तो बहुत पहले की बात होगी, लेकिन जो एक्चुअलिटी में हमारा राज्य का बना नौ नवंबर सन दो हज़ार को उत्तराखंड राज्य की स्थापना होती है। इसी कारण हम नौ नवंबर को राज्य स्थापना दिवस भी मनाते हैं। लेकिन यहाँ से दोस्तों दो से तीन प्रश्न बनते हैं कि उत्तराखंड राज्य का गठन किसके तहत हुआ था? तो उत्तराखंड राज्य का गठन या उत्तरांचल नाम से जो उत्तराखंड राज्य का गठन हुआ था वह हुआ था उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक, उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक दो हज़ार के तहत। यह प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है। अब ये उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक दो हज़ार या फिर उत्तराखंड पृथक राज्य विधेयक दो हज़ार भी हम इसे कह सकते हैं, यह उत्तर प्रदेश की विधानसभा में कब पारित हुआ था? तो याद रखना है दोस्तों, कब? उनतीस मार्च सन दो हज़ार, उनतीस मार्च दो हज़ार को यह उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक या फिर उत्तरांचल पृथक राज्य विधेयक उत्तर प्रदेश की विधानसभा में पारित हुआ था। अगला प्रश्न बनता है कि उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक दो हज़ार को लोकसभा में कब पेश किया गया? एग्जाम में पूछा गया है, तो 27 जुलाई सन 2000 को इसे लोकसभा में पेश किया जाता है। लोकसभा से इसे मंजूरी कब मिलती है? तो मंजूरी मिलती है दोस्तों एक अगस्त सन 2000 को उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक या उत्तराखंड पृथक राज्य विधेयक को लोकसभा से मंजूरी मिल जाती है। अगला प्रश्न ये बनता है यहाँ से कि उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक या उत्तराखंड पृथक राज्य विधेयक को राज्यसभा में कब पारित किया गया? तो एक अगस्त को लोकसभा में, तो दोस्तों इसके दस नौ दिन बाद दस अगस्त सन 2000 को इसे राज्यसभा ने भी पारित कर दिया। और इसी के बाद आपको याद रखना है सत्ताईस अगस्त सन 2000, सत्ताईस अगस्त 2000 को भारत के राष्ट्रपति उस टाइम पे थे जो कौन, के आर नारायणन जी, उनके द्वारा 27 अगस्त 2000 को उत्तराखंड पृथक राज्य विधेयक या फिर उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक 2000 को मंजूरी दे दी गई और इसी के पश्चात दोस्तों हमारा 9 नवंबर सन 2000 को उत्तराखंड राज्य उत्तरांचल नाम से अस्तित्व में आता है। तो ये डेट आप याद रखनी है कि उत्तर प्रदेश की विधानसभा में 29 मार्च 2000 को पास पारित हुआ, लोकसभा में पेश किया गया 27 जुलाई 2000 को, लोकसभा से पारित हुआ 1 अगस्त 2000 को, राज्यसभा से पारित हुआ 10 अगस्त 2000 को और उसके बाद 27 अगस्त 2000 को राष्ट्रपति के द्वारा भी इसे मंजूरी दे दी गई और हमारा उसके बाद में 9 नवंबर सन 2000 को उत्तराखंड राज्य का गठन कर दिया जाता है। अगला प्रश्न है कि उत्तराखंड राज्य नाम दिया किसने दिया? तो उस टाइम पे एनडीए की सरकार थी, तो नॉर्मली आप यहाँ पे भाजपा सरकार को सही कर सकते हैं। और मुख्यमंत्री कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। अटल बिहारी वाजपेयी जी मुख्यमंत्री थे। और राष्ट्रपति कौन थे उस टाइम पे हमारे? के आर नारायण जी राष्ट्रपति थे। देश का सत्ताईसवां राज्य कौन सा है? तो उत्तराखंड है। नए राज्य का निर्माण कौन कर सकता है? तो संसद दोस्तों नए राज्य का निर्माण कर सकती है कौन? संसद। ठीक है, भारतीय संविधान का भाग एक जो हमें राज्य और उसके संघ शासित प्रदेशों के बारे में बताता है, ठीक है, या राज्य के बारे में मेनली बताता है हम कह सकते हैं। तो उसी के तहत आर्टिकल दो और तीन में कहा गया कि नए राज्यों का निर्माण करने का अधिकार किसको होगा? संसद को होगा। ठीक है, याद रखना है आपको। अगला प्रश्न है कि उत्तराखंड का पूर्व नाम क्या था? तो उत्तराखंड का पूर्व नाम था दोस्तों क्या? उत्तरांचल। तो आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं, क्या? उत्तरांचल। और उत्तरांचल से नाम परिवर्तित करके उत्तराखंड कब रख दिया गया? एक जनवरी 2007 को उत्तरांचल नाम परिवर्तित करके उत्तराखंड कर दिया गया। अगला प्रश्न, उत्तराखंड राज्य स्थित है कहाँ पे दोस्तों? देश के उत्तर में, मध्य में, पश्चिम में या उत्तर पश्चिम में? तो यहाँ पे जो एग्जैक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा उत्तर में। ठीक है, देश के उत्तर में आप अगर मैप देखेंगे तो उत्तर में हमारा क्या होता है? उत्तराखंड राज्य स्थित है। ठीक है, और वहीं अगर आपसे पूछा जाता है कि उत्तराखंड हिमालय के किस भाग में स्थित है, ठीक है, तो उत्तराखंड हिमालय के दोस्तों पश्चिम मध्य भाग में स्थित है। क्या? पश्चिम मध्य भाग में स्थित है। अब ये पश्चिम मध्य भाग में स्थित है। ठीक है, कहीं कहीं आपको एक पूर्व मध्य भाग भी मिलेगा किताबों में, लेकिन पश्चिम मध्य भाग वहां पे हमारा सही आंसर फिर हो जाता है। अगला प्रश्न, उत्तराखंड राज्य की मांग सर्वप्रथम कब रखी गई थी? तो यहाँ पे दोस्तों डायरेक्टली जो इसका आंसर किताब में दिया गया है वो दिखा दिया लिखा गया है पांचवें दशक में। ठीक है, तो ये कुछ समझने वाली बात नहीं है, लेकिन फिर भी आप पांचवा दशक याद कर लीजिएगा। लेकिन एक्यूरेटली मैं अगर आपसे बताऊं मैं कि एक पृथक जो हमारा पर्वतीय जनपद की मांग सबसे पहले कब रखी गई थी? अठारह सौ सत्तानवे में रखी गई थी। कब? अठारह सौ सत्तानवे में सबसे पहले एक पृथक राज्य की मांग रखी गई थी। ठीक है, याद रखना आपको। ठीक है, और अठारह सौ सत्तानवे ऑप्शन में नहीं होगा तो आप उन्नीस सौ अड़तीस भी कर सकते हैं। उन्नीस सौ अड़तीस का कांग्रेस का जो श्रीनगर अधिवेशन हुआ था वहां पे भी उत्तराखंड या एक पृथक राज्य की मांग सबसे पहले रखी गई थी। अगला प्रश्न, उत्तराखंड राज्य की मांग सबसे पहले किसने रखी? तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग दोस्तों हमें बात करनी है तो कामरेड पीसी जोशी जी ने उत्तराखंड राज्य की मांग सबसे पहले की। ठीक है, इससे पहले बद्रीनाथ पांडे जी भी कर चुके थे। ठीक है, और भी कई सारे लोग पहले कर चुके थे अठारह सौ सत्तानवे में, उन्नीस सौ अड़तीस में, लेकिन सबसे पहले हमें श्रेय कॉमरेड पीसी जोशी जी को जाता है, क्योंकि इन्होंने ही दोस्तों या इन्होंने ही जो उत्तराखंड पृथक राज्य की मांग थी उसे राज्य पुनर्गठन आयोग, जो कि उस टाइम पे फजल अली आयोग था, उसके समक्ष रखा था। इसी कारण उत्तराखंड राज्य की मांग सबसे पहले किसने की थी? कॉमरेड पीसी जोशी जी ने की थी। और कॉमरेड पीसी जोशी जी को ही दोस्तों क्या कहा जाता है? उत्तराखंड में साम्यवाद का प्रणेता भी कहा जाता है। क्या उत्तराखंड में साम्यवाद का प्रणेता कौन था? कॉमरेड पीसी जोशी जी। और यहीं से दोस्तों एक प्रश्न एग्जाम में अभी हाल ही में पूछा गया है कि पीसी जोशी जी के द्वारा राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष उत्तराखंड राज्य या फिर नए पर्वतीय राज्य का प्रस्ताव कब रखा गया था? तो उन्नीस सौ बावन तिरपन में। याद रखना दोस्तों, उन्नीस सौ बावन तिरपन में कॉमरेड पीसी जोशी जी के द्वारा राज्य पुनर्गठन आयोग, जो कि फजल अली आयोग के नाम से भी हम जिसे जानते हैं, तो फजल अली आयोग के समय समक्ष पृथक राज्य का प्रस्ताव रखा गया था उन्नीस सौ बावन तिरपन में। याद रखना, यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। और अभी हाल ही में कॉमरेड पीसी जोशी से एक प्रश्न एग्जाम में और पूछा गया है कि कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो कॉमरेड पीसी जोशी जी के द्वारा ही कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा की स्थापना की गई थी, कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा। और इसी के साथ साथ दोस्तों सर्वदलीय संघर्ष समिति, सर्वदलीय संघर्ष समिति का गठन भी किसके द्वारा किया गया था? पीसी जोशी जी के द्वारा ही किया गया था। और इन्हें उत्तराखंड में साम्यवाद का प्रणेता भी कहा जाता है, याद रखना है। अगला प्रश्न है, पृथक राज्य हेतु आंदोलन कब तीव्र हुआ? ठीक है, तो सरकारी नौकरियों में शिक्षण संस्थाओं में आरक्षण के कारण दोस्तों ऐसा माना जाता है कि पृथक राज्य हेतु आंदोलन हमारा तीव्र हो गया था। ठीक है, उन्नीस सौ चौरानवे के जून माह में मुलायम सिंह यादव सरकार ने सरकारी नौकरियों एवं शिक्षण संस्थाओं में आरक्षण की नई व्यवस्था लागू की, जिसके तहत कुल सीटों का पचास प्रतिशत सीटें क्या कर दी गई थी, आरक्षित कर दी गई थी। ठीक है, इसी कारण हमारा पृथक राज्य आंदोलन और भी अधिक तीव्र हो गया था। ठीक है, यह पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछा भी जा सकता है। अगला प्रश्न, पृथक राज्य हेतु आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? भाजपा, बसपा, कांग्रेस या फिर उक्रांद? तो यूकेडी उत्तराखंड क्रांति दल के द्वारा पृथक राज्य हेतु आंदोलन को तीव्र किया गया था। और यूकेडी उत्तराखंड क्रांति दल की स्थापना कब हुई थी? तो 25 जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी, पच्चीस जुलाई 1979 को हमारा मसूरी में क्या यूकेडी यानी कि उत्तराखंड क्रांति दल की स्थापना हुई थी। किसके द्वारा की गई थी? तो डी डी पंत जी के द्वारा की गई थी। इनके साथ और भी लोग थे, तो डी डी पंत को मेन श्रेय जाता है। ठीक है, अभी डी डी पंत जी से दोस्तों एक प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है कि निम्न में से कौन से व्यक्ति ऐसे थे जो कि राजनीतिक के साथ साथ वैज्ञानिक भी थे। ठीक है, तो ये राजनीतिक तो थे ही थे, इसी के साथ साथ डी डी पंत जी हमारे क्या थे, वैज्ञानिक भी थे। देवीदत्त पंत इनका मूल नाम है, जिन्होंने पच्चीस जुलाई नाइनटीन सेवेंटी नाइन को यूकेडी की स्थापना करी थी मसूरी में। इनके साथ अन्य भी कई लोग थे। और उत्तराखंड क्रांति दल के प्रथम अध्यक्ष भी कौन बने? वह भी डी डी पंत जी ही बने थे। ठीक है, और इन्हें वैज्ञानिक और राजनीतिक के रूप में भी जाना जाता है। तो प्रश्न पूछा गया था कि कौन राजनीतिक के साथ साथ वैज्ञानिक भी है, तो वो थे हमारे कौन, देवीदत्त पंत जी। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य से संबंधित नहीं है, मसूरी कांड, खटीमा कांड, मुजफ्फरनगर कांड या फिर हवालाबाग कांड। तो हवालाबाग कांड उत्तराखंड राज्य से संबंधित नहीं है, मसूरी कांड हुआ है, खटीमा कांड भी है, मुजफ्फरनगर कांड भी है। खटीमा कांड का हुआ था एक सितंबर नाइनटीन नाइनटी फोर को, उन्नीस सौ चौरानवे को खटीमा कांड हुआ था। मसूरी गोलीकांड का कब हुआ था? दो सितंबर नाइनटीन नाइनटी फोर, दो सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को मसूरी गोलीकांड भी हुआ था। और मुजफ्फरनगर गोलीकांड कब हुआ था? तो दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को हमारा मुजफ्फरनगर गोलीकांड भी हुआ था, दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को। अगले प्रश्न की बात करते हैं, मुजफ्फरनगर कांड संबंधित है किससे? तो उत्तराखंड राज्य से संबंधित है मुजफ्फरनगर कांड 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को हुआ था। मुजफ्फरनगर कहाँ पे स्थित है? उत्तर प्रदेश में, लेकिन यह कांड उत्तराखंड राज्य से संबंधित है और पृथक राज्य से संबंधित ये हमारा मुजफ्फरनगर कांड है। और इस कांड के बारे में ऐसा कहा जाता है दोस्तों कि दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को दिल्ली में पृथक राज्य के लिए एक रैली का आयोजन होना था, जिसके कारण कुछ जो हमारे आंदोलनकारी थे वह दिल्ली जा रहे थे। तो उसी दौरान रामपुर तिराहा कांड, इसी मुजफ्फरनगर गोलीकांड को दोस्तों रामपुर तिराहा कांड भी कहा जाता है, ठीक है। तो रामपुर तिराहा कांड में, में उत्तर प्रदेश पुलिस के द्वारा इनके ऊपर अत्याचार किए गए और महिलाओं के साथ में दुराचार भी किया गया, फायरिंग में इसमें छह लोगों की मृत्यु भी होगी। और इसी मुजफ्फरनगर गोलीकांड को या फिर रामपुर तिराहा गोलीकांड को दोस्तों क्रूर शासक की क्रूर साजिश, क्रूर शासक की क्रूर सा, साजिश की संज्ञा भी दी गई है। याद रखना है दोस्तों आपको कि किस आंदोलन को या किस कांड को क्रूर शासक की क्रूर साजिश कहकर बताया जाता है, तो वो हो जाएगा दोस्तों हमारे क्या मुजफ्फरनगर गोलीकांड, जिसे रामपुर तिराहा गोलीकांड भी कहा जाता है, ठीक है। वैसे उत्तर प्रदेश में स्थित है लेकिन उत्तराखंड राज्य से संबंधित है। अगला प्रश्न वही है मुजफ्फरनगर गोलीकांड दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को, ठीक है। रामपुर तिराहा संबंधित है किससे? मुजफ्फरनगर गोलीकांड से संबंधित है। मुजफ्फरनगर कांड से संबंधित नहीं है, कौन संबंधित नहीं है? तो राजेश अधिकारी जी संबंधित नहीं है, जबकि रविंद्र सिंह, सत्येंद्र सिंह, गिरीश कुमार, इन तीनों की क्या हुई थी? मुजफ्फरनगर जो गोलीकांड हुआ था इसमें हत्या हो गई थी, यानी कि गोली लगने से इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों गिरीश कुमार भद्री हो गए, सत्येंद्र सिंह चौहान इनका पूरा नाम था, रविंद्र रावत जी हो गए, गिरीश कुमार जी हो गए, सूर्य प्रकाश थपलियाल, राजेश लखड़ेरा और अशोक कुमार केसीव, ये लोग हमारे मुजफ्फरनगर गोलीकांड में शहीद हुए थे, ठीक है। जबकि राजेश अधिकारी का संबंध इससे नहीं है। खटीमा गोलीकांड एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को हुआ था, ठीक है। अब खटीमा गोलीकांड में कौन कौन शहीद हुए थे? धर्मानंद भट्ट जी हुए थे, गोपीचंदी, रामपाल जी, भगवान सिंह सिरोला, प्रताप सिंह, परमजीत सिंह, सलीम अहमद और भुवन सिंह, ये हमारे खटीमा गोलीकांड में शहीद हुए थे एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सुमेलित कीजिए, तो मसूरी गोलीकांड दो सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे, खटीमा गोलीकांड एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे, मुजफ्फरनगर गोलीकांड दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे, इसे रामपुरा रामपुर तिराहा गोलीकांड भी कहा जाता है। अगला प्रश्न वही है, मसूरी गोलीकांड दो सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे। कौन सुमेलित नहीं है? तो मसूरी कांड में श्रीमती बेलमती चौहान की मृत्यु हुई, बिल्कुल सही है, ये शहीद हो गई थी। इसी के साथ साथ धनपत राय, राय सिंह बंगारी, हंसा धनाई, मदन मोहन माल ममगई, बलबीर सिंह नेगी, जेठू सिंह, उमाशंकर त्रिपाठी, ये सभी हमारे मसूरी कांड के दौरान में शहीद हो गए थे। अब दोस्तों यहाँ से एक प्रश्न एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि बेलमती चौहान तथा हंसा धनाई का संबंध किससे था? तो बेलमती चौहान तथा हंसा धनाई का संबंध मसूरी कांड से ही था। याद रखना आपको, मसूरी कांड में शहीद होने वाली महिलाएं थी, इसी कारण काफी बार एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बने हैं, ठीक है। खटीमा गोलीकांड में धर्मानंद भट्ट जी शहीद हुए थे, अभी बताया थोड़ी देर पहले, बिल्कुल सही है, ठीक है। बाकी भुवन सिंह जी मुजफ्फरनगर गोलीकांड में शहीद नहीं हुए थे, तो भुवन सिंह जी हमारे कहाँ, खटीमा गोलीकांड में ही शहीद हुए थे भुवन सिंह जी, ठीक है। तो ये हमारा सुमेलित नहीं होगा।
अगले प्रश्न की बात करते हैं कि मुजफ्फरनगर कांड के आंदोलनकारी जा रहे थे, कहाँ जा रहे थे? दिल्ली जा रहे थे, थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, ठीक है। पृथक राज्य की मांग हेतु एक विशाल रैली का आयोजन कहाँ हुआ था? तो दिल्ली में हुआ था। इसी कारण हमारे दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को दिल्ली स्थित रैली में भाग लेने के लिए आंदोलनकारी जा रहे थे, तो रामपुर तिराहा कांड वहां पर हमारा हो जाता है, जिसे क्रूर शासक की क्रूर साजिश कहकर पूरे विश्व में इसकी निंदा की गई थी, ठीक है। और इसके बाद में तीन अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को पूरे देश में हिंसक प्रदर्शन भी हुए थे और इस दौरान भी हमारे सात लोग शहीद हुए थे। अगला प्रश्न है, मुजफ्फरनगर कांड में केंद्र में किसकी सरकार थी? तो कांग्रेस की सरकार थी, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि मुजफ्फरनगर कांड के समय देश के प्रधानमंत्री कौन थे? तो मुजफ्फरनगर कांड के समय पे देश के प्रधानमंत्री थे कौन? P V Narasimha Rao ji, P V Narasimha Rao ji. अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य स्थित है, ठीक है। तो उत्तराखंड राज्य की स्थिति आपको दोस्तों बताई है कि उत्तराखंड राज्य अट्ठाईस डिग्री तैंतालीस मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर के इकतीस डिग्री सत्ताईस मिनट उत्तरी अक्षांश के मध्य में स्थित है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा अट्ठाईस डिग्री तैंतालीस मिनट। तो ऑप्शन नंबर ए जो क्लोजेस्ट है वो हो जाएगा कि उत्तराखंड राज्य का विस्तार आप लोगों को बताया दोस्तों, उत्तरी अक्षांश और पूर्वी देशांतर में हमारा उत्तराखंड राज्य स्थित है भारत की तरह ही, ठीक है। तो उत्तराखंड राज्य का अक्षांशीय विस्तार कितना है? अट्ठाईस डिग्री बयालीस मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर के या अट्ठाईस डिग्री तैंतालीस मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर के इकतीस डिग्री सत्ताईस मिनट उत्तरी अक्षांश के मध्य में है। और अक्षांशीय विस्तार उत्तराखंड का कुल कितना हो जाएगा? दो डिग्री चौवालीस मिनट। अगर आप इसमें से इसको घटाएंगे तो दो डिग्री चौवालीस मिनट आपका उत्तराखंड का अक्षांशीय विस्तार आ जाता है। अगर आपने उत्तराखंड राज्य स्थित है, यानी कि यहाँ पे उत्तराखंड का देशांतरी विस्तार पूछा गया है, तो उत्तराखंड राज्य का देशांतरी विस्तार है दोस्तों सतहत्तर डिग्री चौंतीस मिनट उत्तरी पूर्वी देशांतर से इक्यासी डिग्री दो मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य में। तो सबसे nearest option option number B यहाँ पे हो जाएगा आपका सतहत्तर डिग्री चौंतीस मिनट पूर्वी देशांतर से लेकर इक्यासी डिग्री दो मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य में आपका उत्तराखंड राज्य का देशांतरी विस्तार है। और उत्तराखंड राज्य का कुल देशांतरी विस्तार कितना है पूछा जाएगा तो तीन डिग्री अट्ठाईस मिनट, ठीक है। अगर आप इसमें से माइनस कर दे तो तीन डिग्री अट्ठाईस मिनट और अक्षांशीय विस्तार कितना था? दो डिग्री चौवालीस मिनट था। ये पॉइंट दोस्तों आपको डायरेक्टली याद रखना है, एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बहुत बार पूछा भी गया, आगे भी पूछा जाता है। अक्षांशीय विस्तार अट्ठाईस डिग्री तैंतालीस मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर के इकतीस डिग्री सत्ताईस मिनट उत्तरी अक्षांश के मध्य में कुल हो जाएगा दो डिग्री चौवालीस मिनट का। और देशांतरी विस्तार कितना है? सतहत्तर डिग्री चौंतीस मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर पूर्वी देशांतर से लेकर के इक्यासी डिग्री दो मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य में, और देशांतरी विस्तार हो जाएगा तीन डिग्री अट्ठाईस मिनट। और उत्तराखंड राज्य का आकार कैसा? आयताकार है, आप लोगों को याद होना चाहिए, आयताकार। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य है तो उत्तराखंड हमारा एक दोस्तों क्या है? पर्वतीय राज्य है, आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। और उत्तराखंड का लगभग लगभग 86.07% जो भाग है वह पर्वतीय है और 13.93% जो भाग है वह मैदानी है, ठीक है। तो उत्तराखंड राज्य है क्या है? पर्वतीय राज्य है। उत्तराखंड राज्य है क्या? इसका कितना? सतासी प्रतिशत भाग, लगभग छियासी दशमलव जीरो सात प्रतिशत भाग क्या है दोस्तों हमारा पर्वतीय है।
उत्तराखंड राज्य का विस्तार कितना है दोस्तों? तो उत्तराखंड राज्य का आकार क्या है? आयताकार है। और उत्तराखंड राज्य की जो लंबाई है पूरब से पश्चिम तक वह हमारी क्या है? अधिक है, और जो चौड़ाई है उत्तर से दक्षिण की वह हमारी कम है। तो उत्तराखंड राज्य का विस्तार क्या है? पूर्व से पश्चिम तक उत्तराखंड राज्य की लंबाई कितनी है दोस्तों? यह है तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आपका सही हो जाएगा कि पूर्व से पश्चिम तक उत्तराखंड की लंबाई कितनी है? तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर है, ठीक है। और वहीं उत्तराखंड राज्य का उत्तर से दक्षिण तक कितना विस्तार है? तो उत्तर से दक्षिण तक उत्तराखंड का विस्तार है 320 किलोमीटर, ठीक है। तो लंबाई है तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर, चौड़ाई है 320 किलोमीटर। तो ऐसे करके हमारा आयताकार राज्य बनता है। और इसी कारण बाद हम पढ़ते हैं उत्तराखंड राज्य की आकृति कैसी है, वो है आयताकार। तो पूर्व से पश्चिम तक कितना? तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर हमारा लंबा है, और उत्तर से दक्षिण तक कितना विस्तार है? 320 किलोमीटर का विस्तार है। यानी कि पूर्व से पश्चिम दोस्तों देखिए, उत्तराखंड का सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? यह है देहरादून। सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? पिथौरागढ़। सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? उत्तरकाशी। और सबसे दक्षिणी जिला कौन सा है? उधम सिंह नगर है, ठीक है। तो देहरादून से पिथौरागढ़ तक की जो लंबाई है वो है तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर, और उत्तरकाशी से उधम सिंह नगर तक की जो लंबाई है वो है 320 किलोमीटर। इसी कारण हम उत्तराखंड राज्य का आकार आयताकार पढ़ते हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं, उत्तराखंड राज्य का क्षेत्रफल कितना है? तो उत्तराखंड राज्य का क्षेत्रफल है तिरपन हजार चार सौ तिरासी किलोमीटर स्क्वायर, और उत्तराखंड का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का one point six nine percent है, एक दशमलव छह नौ प्रतिशत है। ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड भारत का कौन सा राज्य है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड भारत का अठारहवां राज्य है। कौन सा अठारहवां राज्य है? प्रश्न ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य की सीमाएं लगी हैं। तो उत्तराखंड राज्य की सीमाएं दोस्तों दो अन्य राज्यों के साथ में लगती है, उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश के साथ में। याद रखना है, उत्तराखंड दो राज्यों के साथ में अपनी अंतर्राज्यीय सीमा करता है, साझा करता है, उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश। और वहीं उत्तराखंड जो है हमारा दो देशों के साथ में अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है, चीन, तिब्बत और नेपाल। चीन को तिब्बत जो है चीन का ही भाग है, तो चीन और नेपाल के साथ में हमारा उत्तराखंड हमारी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। तो दो देशों के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा और दो राज्यों के साथ हमारी अंतर्राज्यीय सीमा साझा करता है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य से अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगी है, किसकी सीमा लगी है? तो चीन और नेपाल की अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगी हुई है। उत्तराखंड राज्य में कितने जिले हैं? तो उत्तराखंड राज्य में तेरह जिले हैं, छह जनपद हैं हमारे कुमाऊं मंडल में और सात जनपद है हमारे गढ़वाल मंडल में। कुमाऊं कमिश्नरी का मुख्यालय नैनीताल में स्थित है, जबकि गढ़वाल कमिश्नरी का जो मुख्यालय है दोस्तों वह हमारा पौड़ी गढ़वाल में स्थित है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य से संबंधित नहीं है क्या? तो सहारनपुर दोस्तों उत्तराखंड राज्य से संबंधित नहीं है। उधम सिंह नगर, बागेश्वर और हरिद्वार उत्तराखंड राज्य से संबंधित है, जबकि सहारनपुर हमारा कहाँ आता है? उत्तर प्रदेश में आता है। हरिद्वार जनपद को किस मंडल से उत्तराखंड में शामिल किया गया था? तो हरिद्वार जनपद को 9 नवंबर सन 2000 को जब उत्तराखंड राज्य का गठन हुआ उस दिन सहारनपुर मंडल से लाकर ही उत्तराखंड में स्थापित किया गया था। जबकि उधम सिंह नगर जनपद उत्तराखंड का भाग है, बागेश्वर भी है, हरिद्वार भी है। हरिद्वार जनपद की स्थापना कब हुई थी, यह प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। 28 दिसंबर 1988 को हरिद्वार जनपद की स्थापना होती है सहारनपुर मंडल के अंतर्गत, लेकिन बाद में इसे उत्तराखंड में शामिल कर दिया जाता है सहारनपुर मंडल से हटाकर। उधम सिंह नगर जनपद की स्थापना सितंबर 1995 में हुई थी। बागेश्वर जनपद की स्थापना दोस्तों हमारा यह भी सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में ही हुई थी। सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे या उन्नीस सौ पिचानवे, याद रखना है आपको, ठीक है।
अगला प्रश्न है, निम्न में भिन्न है हरिद्वार, देहरादून, नैनीताल या रुड़की। तो ये रुड़की इसमें से दोस्तों अलग है क्योंकि हरिद्वार, देहरादून, नैनीताल ये क्या है, उत्तराखंड के जनपद है, जबकि रुड़की क्या है, उत्तराखंड की तहसील है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश से लगे जनपद है, ठीक है, यानी कि सिंपली ये प्रश्न पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड राज्य के कितने जनपद अपनी सीमा बनाते हैं, तो उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड राज्य के पाँच जनपद अपनी सीमाएँ बनाते हैं। और उत्तर प्रदेश के साथ में सर्वाधिक सीमा बनाने वाला जनपद कौन सा है, वो है उधम सिंह नगर जनपद। और उत्तर प्रदेश के साथ में सबसे कम सीमा बनाने वाला जनपद कौन सा है, वो है नैनीताल जनपद। इसी के साथ देहरादून, हरिद्वार, पौड़ी गढ़वाल, उधम सिंह नगर और नैनीताल, ये पाँच जनपद ऐसे हैं जो कि उत्तर प्रदेश के साथ में अपनी अंतर्राज्यीय सीमा साझा करते हैं। सबसे कम नैनीताल और सर्वाधिक कौन करता है, उधम सिंह नगर करता है। यही से प्रश्न पूछा जाता है कि गढ़वाल मंडल के कितने जिले उत्तर प्रदेश के साथ में अपनी सीमा साझा करते हैं, तीन जिले। कुमाऊं मंडल के कितने जिले, दो जिले, याद रखना आपको, ठीक है। अगला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगे जनपद कौन है, ठीक है। अब देखिए उत्तर प्रदेश के साथ में तो हमारे पाँच जनपद सीमा साझा करते हैं, तो हिमाचल प्रदेश के साथ में कौन जनपद अपनी सीमा साझा करता है, तो हिमाचल प्रदेश के साथ में दो जनपद, उत्तरकाशी और देहरादून। उत्तरकाशी और देहरादून ये दो जनपद क्या होते हैं, हिमाचल प्रदेश के साथ में अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से लगे जनपद कितने हैं। अब देखिए यहाँ पे प्रश्न पूछा जाता है उत्तराखंड के कितने जनपद अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं, ठीक है। तो उत्तराखंड राज्य के पाँच जनपद दोस्तों अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं, ठीक है। पाँच जनपद इधर साइड वाले पाँच जनपद हैं, सबसे ऊपर उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, चंपावत और उधम सिंह नगर जनपद, ये पाँच जनपद अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं, जिसमें पिथौरागढ़ जनपद की अंतर्राष्ट्रीय सीमा सर्वाधिक है, ठीक है। अब ये पाँच जनपद कौन कौन से हैं, उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, चंपावत और उधम सिंह नगर। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब यहीं से प्रश्न पूछा जाता है कि उत्तराखंड के कितने जिले चीन के साथ में अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं, तो उत्तरकाशी, चमोली और पिथौरागढ़, ये तीन जिले चीन या तिब्बत के साथ में अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं। यही प्रश्न पूछा जाता है उत्तराखंड के कितने जिले नेपाल के साथ में अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं, तो पिथौरागढ़, चंपावत और उधम सिंह नगर, ये तीन जिले हमारे नेपाल के साथ में अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं। पिथौरागढ़ कॉमन है, इसी कारण सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाला जनपद कौन सा है हमारा, वह है पिथौरागढ़ जनपद, जिसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा सबसे लंबी है। और दो देशों के साथ में अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाला जनपद भी कौन सा है, वह है पिथौरागढ़ जनपद। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य सर्वाधिक आता है किसके अंतर्गत, तो उत्तराखंड राज्य का जो सर्वाधिक भाग है दोस्तों वह मध्य या लघु हिमालय के अंतर्गत आता है, ठीक है। और मध्य या लघु हिमालय का विस्तार उत्तराखंड के नौ जनपदों में पाया जाता है, इसी कारण उत्तराखंड राज्य का सर्वाधिक विस्तार लघु या मध्य हिमालय में है। बृहत हिमालय का विस्तार उत्तराखंड के छह जनपदों में पाया जाता है, जबकि शिवालिक हिमालय या शिवालिक पर्वत श्रेणी जिसे हम बाह्य हिमालय भी कहते हैं, इसका विस्तार भारत उत्तराखंड के सात जनपदों में पाया जाता है, ठीक है। तो मध्य हिमालय या लघु हिमालय का भाग हमारा उत्तराखंड में सर्वाधिक आता है। अगला प्रश्न है, हिमालय प्रदेश से लगे जनपद कौन कौन से हैं? उत्तरकाशी, देहरादून, हरिद्वार, देहरादून, उत्तरकाशी, हरिद्वार, उत्तरकाशी, देहरादून, हरिद्वार। देखिए हरिद्वार तो मैदानी आ गया, ये भी, ये भी, ठीक है। तो हिमालय प्रदेश से लगे जनपद हैं तो उनसे उत्तरकाशी और देहरादून, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हमारा दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं, कि राज्य का कौन सा जनपद अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है? ठीक है, अल्मोड़ा, नैनीताल, देहरादून या फिर उत्तरकाशी। तो ऑप्शन के हिसाब से दोस्तों उत्तरकाशी जनपद क्या हमारा अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है और ये किसके साथ में? चीन के साथ में अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। उत्तराखंड का सबसे उत्तरी जिला भी उत्तरकाशी ही है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगे जनपदों की संख्या कितनी है? पांच है, मैंने आपको बताया था, उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, चंपावत और आपका उधम सिंह नगर। अंतर्राज्यीय सीमा से लगे जनपदों की संख्या कितनी है? तो अंतर्राज्यीय सीमा से लगे जनपदों की संख्या दोस्तों छह है। छह कौन कौन सी? उत्तरकाशी, देहरादून, ठीक है, तो उत्तरकाशी और देहरादून किसके साथ में? हिमाचल प्रदेश के साथ में अपनी सीमा बनाते हैं, ठीक है। इसी के साथ में देहरादून, हरिद्वार, पौड़ी गढ़वाल, नैनीताल और उधम सिंह नगर, ये पांच जनपद अपना किसके साथ में? उत्तर प्रदेश के साथ में अपनी अंतर्राज्यीय सीमा साझा करते हैं। देहरादून यहाँ पे कॉमन है, इसी कारण दोस्तों आपको याद रखना है अंतर्राज्यीय सीमा से लगे जनपदों की संख्या कितनी है? छह, एक दो तीन चार पाँच छह। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड राज्य का सबसे बड़ा जनपद कौन सा है? वो है दोस्तों चमोली। आठ हजार तीस किलोमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल है चमोली का। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जनपद कौन सा है? तो यह है चंपावत, ठीक है। क्षेत्रफल कितना है? तिरपन हजार चार सौ तिरासी किलोमीटर स्क्वायर है, याद रखना है। अगला प्रश्न है, जनसंख्या की दृष्टि से उत्तराखंड का सबसे बड़ा जनपद कौन सा है? वो है हरिद्वार। हरिद्वार की जनसंख्या सर्वाधिक है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार। और जनसंख्या की दृष्टि से उत्तराखंड का सबसे कम जनसंख्या वाला जनपद कौन सा है? यह है दोस्तों आपका रुद्रप्रयाग, ठीक है, रुद्रप्रयाग। अब उत्तराखंड राज्य की जनसंख्या कितनी है दोस्तों दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार? ये है एक करोड़ छियासी हजार दो सौ बयानवे। उत्तराखंड की कुल जनसंख्या भारत की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? जीरो दशमलव आठ तीन प्रतिशत है। और जनसंख्या की दृष्टि से उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? तो जनसंख्या की दृष्टि से उत्तराखंड का भारत में बीसवां स्थान है, ठीक है, बीसवां। कहीं कहीं आपको उन्नीसवां भी मिल जाएगा, तो दोनों ही आप नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य की जनसंख्या कितनी है? तो एक करोड़ छियासी हजार दो सौ बयानबे, तो एक करोड़ वन पॉइंट जीरो वन के आसपास में आप कह सकते हो, ठीक है, करोड़। अगला प्रश्न है, जनसंख्या की दृष्टि से उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? तो बीसवां स्थान आपको अधिकतर किताबों में मिल जाएगा, लेकिन उन्नीसवां भी आपका आपको कहीं कहीं देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो वर्तमान के हिसाब से तो वैसे उन्नीसवां ही माना जाता है, वैसे बीसवां जो स्थान है वो राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों के हिसाब से आता है, ठीक है। और राज्यों के हिसाब से पूछा जाएगा तो सिर्फ वो उन्नीसवां आता है। सर्वाधिक जनसंख्या वाला जनपद कौन सा है? तो आपको पता होना चाहिए हरिद्वार सर्वाधिक जनसंख्या वाला जनपद है। और हरिद्वार के बाद में क्या आता है? तो देहरादून। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका दोस्तों सही हो जाएगा, ठीक है। और उत्तराखंड के तीन जनपद हरिद्वार, देहरादून और उधम सिंह नगर, ये तीन जनपद ऐसे हैं जहां पर उत्तराखंड की अप्रोक्सीमेटली फिफ्टी प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। उत्तराखंड के पचास प्रतिशत से ज्यादा अधिक लोग हरिद्वार, देहरादून और उधम सिंह नगर जनपद में निवास करते हैं, ठीक है। और दस लाख से अधिक जनसंख्या वाले जनपद कितने हैं उत्तराखंड के? तीन जनपद हैं, देहरादून, हरिद्वार और उधम सिंह नगर।
सबसे कम जनसंख्या वाली जनपद, तो सबसे कम जनसंख्या रुद्रप्रयाग की है दोस्तों, तो रुद्रप्रयाग, चंपावत, बागेश्वर, उत्तरकाशी, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य का जनसंख्या घनत्व कितना है दोस्तों? तो एक सौ नवासी हमारा उत्तराखंड राज्य का जनसंख्या घनत्व है 2011 की जनगणना के अनुसार। और जनघनत्व की दृष्टि से उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? तो 25वां स्थान है। एक बार वीडियो वीडियो के एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया था, तो आयोग ने 25 ऑप्शन में नहीं था, इसलिए छब्बीसवां भी माना है। इसलिए आप दोनों ही याद कर लीजिएगा कि जनसंख्या घनत्व के अनुसार उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है, तो पच्चीसवां या फिर छब्बीसवां स्थान है। और दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड का जनसंख्या घनत्व कितना है? एक सौ नवासी। उत्तराखंड में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जनपद कौन सा है? वो है हरिद्वार जनपद। और सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जनपद कौन सा है? वो है उत्तरकाशी जनपद। और वहीं 2001 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य का जनसंख्या घनत्व कितना था? वो था एक सौ उनसठ। अगला प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड की साक्षरता दर कितनी है? तो 79.63% ऑप्शन के हिसाब से दोस्तों। वैसे दोस्तों उत्तराखंड राज्य की साक्षरता दर कितनी है? 78.82% है, ठीक है, 78.82% है। अब यहीं से प्रश्न पूछा जाता है कि पुरुष साक्षरता कितनी है उत्तराखंड की? यह है 87.34 सॉरी 39 प्रतिशत, ठीक है, पुरुष साक्षरता 87.39% और महिला साक्षरता कितनी है? 70.01% उत्तराखंड राज्य की महिला साक्षरता है, याद रखना आपको। 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षर जिला कौन सा है? तो देहरादून की साक्षरता हमारी सर्वाधिक है, ठीक है। और सबसे कम साक्षरता वाला जनपद कौन सा है दोस्तों? वो है उधम सिंह नगर जनपद, याद रखना है। सबसे कम कहाँ की है? उधम सिंह नगर जनसंख्या जनपद की है, ठीक है। सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला देहरादून। अगला प्रश्न, देहरादून की साक्षरता कितनी है? ठीक है, तो एक्चुअलिटी में दोस्तों अगर हम देहरादून की साक्षरता की बात करें तो 84.25% है, लेकिन उसके आसपास का ऑप्शन है यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी 85.25, ठीक है। वैसे आपको याद रखना है 84.25%। निम्नतम साक्षरता दर किस जनपद की है? तो देखिए मैंने आपको बताया था सर्वाधिक साक्षरता देहरादून की है, तो सबसे कम साक्षरता कहाँ की है? उधम सिंह नगर जनपद की हमारी सबसे कम साक्षरता है 73% के आसपास में। अगला प्रश्न, उत्तराखंड राज्य में 2011 की जनगणना के अनुसार महिला साक्षरता दर कितनी है? तो 70.70 या 70.01 के आसपास में हमारा क्या है, महिला साक्षरता दर है, ठीक है। और महिला साक्षरता की दृष्टि से उत्तराखंड में सबसे अधिक महिला साक्षरता दर कहाँ पे है? देहरादून में है। और उत्तराखंड का सबसे कम महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है? वो है उत्तरकाशी, ठीक है। अगला प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड की पुरुष साक्षरता दर कितनी है? तो वो है दोस्तों अप्रोक्सीमेटली आपका 88.33%, ठीक है। अब कहीं कहीं आपको 84.25 के आसपास भी दिखेगा, वैसे आप 88.33% इसके आसपास ही आप याद रख सकते हैं, ठीक है, पुरुष साक्षरता दर। वैसे कहीं कहीं आपको 86 भी मिलेगा, तो अलग अलग किताबों में इसका फिर अलग अलग रिकॉर्ड है। तो पुरुष साक्षरता, सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जनपद कौन सा है? तो यह है दोस्तों रुद्रप्रयाग, ठीक है। और सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? वो है हरिद्वार। तो यहाँ पे कुछ कंफ्यूजन है, सर्वाधिक साक्षरता कहाँ की है? देहरादून की। सबसे कम साक्षरता कहाँ की है? उधम सिंह नगर जनपद की।
सर्वाधिक पुरुष साक्षरता कहाँ की है? रुद्रप्रयाग की। सबसे कम पुरुष साक्षरता कहाँ की है? हरिद्वार की। सर्वाधिक महिला साक्षरता कहाँ की है? देहरादून की। और सबसे कम महिला साक्षरता कहाँ की है दोस्तों? उत्तरकाशी जनपद की है। ये चीज़ें ऐसी हैं जो कि बहुत बार कंफ्यूजन क्रिएट करवा देती हैं, तो इसलिए आप इन पॉइंट को दोस्तों ध्यान से नोट करते हुए चलें, क्योंकि जनगणना वाला जो ये टॉपिक है यहाँ से एग्जाम में एक या दो प्रश्न हर एग्जाम में पूछे ही पूछे जाते हैं, तो इसलिए आपको यहाँ पर अपना कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर करते हुए चलना पड़ेगा, ठीक है। और ये 87 पॉइंट भी आपको कहीं कहीं मिल जाएगा, 87.40, ठीक है, पुरुष साक्षरता। और महिला साक्षरता 70.01% के आसपास। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंगली नियरेस्ट आपका 80 80 है, ठीक है, 87.40 की जगह पे। अगला प्रश्न है, साक्षरता की दृष्टि से उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? तो साक्षरता की दृष्टि से उत्तराखंड का भारत में सत्रहवां स्थान है, सत्रहवां हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, सत्रहवां, ठीक है, तो एक साथ कर लीजिएगा इसे आप, सत्रहवां। और अब देखिए साक्षरता की दृष्टि से सत्रहवां है, पुरुष साक्षरता की दृष्टि से उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? तो वो हो जाएगा तेरहवां। और वहीं महिला साक्षरता की दृष्टि से उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? तो बीसवां स्थान हो जाएगा। देश में सर्वाधिक साक्षरता दर है कहाँ की दोस्तों? केरल की है देश में। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड की साक्षरता दर कितनी थी? 78.82%, 78.82% थी, ठीक है। अब सॉरी भारत की पूछा गया, सॉरी भारत दोस्तों भारत की पूछा गया तो 74.04%, कहीं कहीं आपको 73% भी मिलेगा, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार देश का लिंगानुपात कितना है? तो देश का लिंगानुपात है दोस्तों नौ सौ तैंतालीस बाई वन थाउजेंड, ठीक है। तो nearest option option number B. तो वैसे नौ सौ तैंतालीस हजार पुरुषों में नौ सौ तैंतालीस स्त्रियां हैं भारत में, तो लिंगानुपात कितना हो जाएगा देश का? नौ सौ तैंतालीस। अगला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य का लिंगानुपात कितना है? तो नौ सौ तिरसठ है दोस्तों, ठीक है, यानी कि महिलाएं नौ सौ तिरसठ है हजार पुरुषों में से, ठीक है। और वहीं लिंगानुपात के अनुसार उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? तेरहवां स्थान है लिंगानुपात के अनुसार उत्तराखंड का भारत में। उत्तराखंड का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जनपद कौन सा है? वो है अल्मोड़ा। और उत्तराखंड में सबसे कम लिंगानुपात वाला जनपद कौन सा है दोस्तों? ये है हरिद्वार, हरिद्वार, ठीक है। सबसे कम लिंगानुपात वाला जनपद कौन सा है? हरिद्वार है। अगला प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार अल्मोड़ा का लिंगानुपात कितना है? ठीक है, तो अल्मोड़े का लिंगानुपात है ग्यारह सौ उनतालीस के आसपास में, ग्यारह सौ उनतालीस, ठीक है, तो ग्यारह सौ बयालीस यहाँ पे सही कर सकते हो आप। हरिद्वार का लिंगानुपात सबसे कम है तो कितना है? 880 के आसपास में है, तो 879 आप यहाँ पे सही कर सकते हो, ठीक है। 2001 से 11 के दौरान जनसंख्या वृद्धि कितने परसेंट रही, यह प्रश्न पूछा गया दोस्तों। तो अप्रोक्सीमेटली 18.81% थी, ठीक है। दस की वृद्धि दर यहाँ पे पूछा गया मेनली एटीन पॉइंट एट अठारह दशमलव आठ एक प्रतिशत, ठीक है। तो आप अठारह दशमलव आठ एक प्रतिशत ही कहेंगे, सारे ऑप्शन यहाँ पे गलत कर देंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि जनसंख्या वृद्धि दर, हाँ ठीक है। अगला प्रश्न है कि 2000 उत्तराखंड राज्य की जनसंख्या वृद्धि दर ऋणात्मक किस दशक में रही थी, ठीक है। तो ऋणात्मक रही थी कब? 1911 से 21 के बीच में उत्तराखंड राज्य की जो जनसंख्या वृद्धि दर थी वह ऋणात्मक रही थी 11 से 21 में। और 10 की वृद्धि दर या जनसंख्या वृद्धि दर कितनी है? 18.81% है। और सर्वाधिक 10 की वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है? वह है उधम सिंह नगर जनपद। और सबसे कम 10 की वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है? वह है पौड़ी गढ़वाल।
महिला साक्षरता दर निम्नतम कब रही उत्तराखंड की? तो उन्नीस सौ इक्यावन में रही, ठीक है। सबसे कम महिला साक्षरता दर कहाँ की है? तो सबसे कम महिला साक्षरता कहाँ की है उत्तराखंड में? उत्तरकाशी की। और सबसे ज़्यादा महिला साक्षरता देहरादून की। सबसे ज़्यादा पुरुष साक्षरता कहाँ की है? रुद्रप्रयाग की। और सबसे कम पुरुष साक्षरता कहाँ की है? हरिद्वार की। सर्वाधिक साक्षरता कहाँ की है? देहरादून की। सबसे कम साक्षरता कहाँ की है? उधमसिंह नगर जनपद की। तराई भाबर क्षेत्र विस्तृत है कितना है? सात प्रतिशत भाग पर हमारा तराई भाबर क्षेत्र फैला हुआ है, ऐसा माना जाता है, ठीक है। उत्तराखंड राज्य का सर्वाधिक उच्च शिखर कौन सा है दोस्तों? तो नंदा देवी पश्चिमी उत्तराखंड राज्य का सर्वाधिक ऊंचा शिखर है और नंदा देवी पश्चिमी पर्वत चोटी की ऊंचाई कितनी है? सात हजार आठ सौ सत्रह मीटर है, ठीक है। और यह उत्तराखंड राज्य का सर्वोच्च शिखर है। कामेट पर्वत श्रृंखला ये भी दोस्तों कहाँ पे है? चमोली में स्थित है। नंदा देवी पर्वत श्रृंखला भी हमारी चमोली में स्थित है। कामेट भी कहाँ पे? चमोली में स्थित है। उत्तराखंड राज्य का दूसरा सबसे ऊंचा शिखर है कौन सा? कामेट पर्वत शिखर, जिसकी ऊंचाई कितनी है? सात हजार सात सौ छप्पन मीटर है, ठीक है, याद रखना। त्रिशूल पर्वत श्रृंखला भी हमारी कहाँ है? चमोली में ही स्थित है। और दूनागिरी पर्वत श्रृंखला भी कहाँ स्थित है? चमोली में ही स्थित है, जिसे द्रोणगिरी पर्वत श्रृंखला के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, नंदा देवी पर्वत शिखर कहाँ स्थित है? चमोली में स्थित है, सात हजार आठ सौ सत्रह मीटर बता दिया था। गंगोत्री है क्या है दोस्तों? गंगोत्री हिमनद है, पर्वत शिखर है, दुगियात है या फिर मंदिर है? तो गंगोत्री दोस्तों यहाँ पे हमारा एक ग्लेशियर भी है और एक पर्वत शिखर भी है, ठीक है। तो सही आंसर जो होगा, राइट आंसर वैसे ग्लेशियर या हिमनद हमारा गंगोत्री है। तो गंगोत्री ग्लेशियर कहाँ स्थित है? उत्तरकाशी जनपद में स्थित है गंगोत्री ग्लेशियर। उत्तराखंड राज्य का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? उत्तरकाशी ग्लेशियर है। और इसी गंगोत्री ग्लेशियर के गौमुख नामक स्थान से गंगा नदी या फिर भागीरथी नदी का उद्गम होता है। अगला प्रश्न, निम्न में हिमनद नहीं है, कौन सा हिमनद नहीं है यानी कि ग्लेशियर नहीं है पूछा गया दोस्तों, ठीक है। तो glacier, Gangotri glacier, Yamunotri glacier, Milam glacier, ये तीनों है। गंगोत्री ग्लेशियर उत्तरकाशी में, यमुनोत्री ग्लेशियर उत्तरकाशी में है और मिलम ग्लेशियर हमारा कहाँ है? पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। जबकि हेमकुंड क्या है दोस्तों? यह ग्लेशियर नहीं है। हेमकुंड क्या है? एक ताल है, ठीक है, चमोली जनपद में पड़ती है। निम्न में से दर्रा है, कौन सा दर्रा है? गंगोत्री, त्रिशूल, पिंडारी या फिर लिपुलेख। तो लिपुलेख दोस्तों इसमें से क्या है? एक दर्रा है। लिपुलेख दर्रा किस किस के मध्य में स्थित है? तो पिथौरागढ़ जनपद और चीन या तिब्बत के मध्य, पिथौरागढ़ और तिब्बत के मध्य में स्थित है हमारा लिपुलेख दर्रा, जो कि कैलाश मानसरोवर यात्रा हेतु भी प्रसिद्ध माना जाता है। कहाँ? पिथौरागढ़ तिब्बत के मध्य में। गंगोत्री क्या है? ग्लेशियर है उत्तरकाशी जनपद में। त्रिशूल पर्वत है चमोली जनपद में। पिंडारी ग्लेशियर है बागेश्वर जनपद में। हिमालय से उद्गमित नदी नहीं है, कौन सी दोस्त? गंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? गंगोत्री ग्लेशियर के गौमुख नामक स्थान से माना जाता है। यमुना नदी का उद्गम कहाँ से होता है? यमुनोत्री ग्लेशियर से होता है। शारदा नदी या काली नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो लिपुलेख दर्रे के पास से ये होता है, ठीक है। व्यास घाटी नामक काला पानी शिखर से इसका उद्गम होता है, ठीक है। तो ये तीनों क्या है? हिमालय से उद्गमित होती है। इसके सोन नदी का उद्गम हिमालय से नहीं माना जाता है। तो सोन नदी का उद्गम कहाँ से होता है? यह मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलती है क्या? सोन नदी, ठीक है। तो अमरकंटक पहाड़ी से इसका उद्गम होता है, यह हिमालय से उद्गमित नदी नहीं है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य से संबंधित है कौन सी पर्वत श्रृंखला? तो शिवालिक पर्वत श्रेणी या बाह्य हिमालय जी भी हम जिसे कहते हैं वह उत्तराखंड राज्य से संबंधित है। और शिवालिक पर्वत श्रेणी की ऊंचाई कितनी है? 700 से लेकर के 1200 मीटर तक है, ठीक है। और शिवालिक पर्वत श्रेणी का विस्तार उत्तराखंड के कितने जनपदों में पाया जाता है? तो सात जनपदों में पाया जाता है।
अगला प्रश्न, फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है। उत्तराखंड के चमोली जनपद में हमारी फूलों की घाटी स्थित है, जिसकी स्थापना 1931 में फ्रैंक एस स्मिथ और आर एल होडवर्थ के द्वारा की गई थी। और वैली ऑफ फ्लावर्स पुस्तक जो कि फ्रैंक एस स्मिथ के द्वारा लिखी गई थी, उसी में फूलों की घाटी का वर्णन हमें देखने को मिलता है। बुग्याल क्या होता है? तो बुग्याल क्या होते हैं? चारागाह होते हैं बुग्याल, ठीक है। अगला प्रश्न, फूलों की घाटी किस जनपद में स्थित है? ठीक है, तो फूलों की घाटी दोस्तों हमारा चमोली जनपद में स्थित है, याद रखना है आपको। और इसके बारे में मैं आपको काफ़ी सारे पॉइंट पहले भी बता चुका हूं दोस्तों। तो 92 क्वेश्चंस हमने यहाँ पे कर लिए हैं। 92 से लेकर के अप्रोक्सीमेटली 200 तक के क्वेश्चन दोस्तों मैं आप लोगों को पहले करा चुका हूँ। तो 200 क्वेश्चन हमने जो जो हमारी किताब है घनश्याम जोशी जी की, यहाँ से पूरे पूरे कवर अप कर लिए हैं। तो आपने अगर वो दूसरी वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसको देख लीजिएगा, वरना मैं नीचे कमेंट बॉक्स में भी उसका लिंक आपको पिनअप करके दे दूंगा, आप वहाँ से उसे देख सकते हैं, ठीक है। और आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो पसंद आती है तो यार वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए, कमेंट्स जरूर करिए और अपने दोस्तों के साथ में भी वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। और इसी के साथ साथ अगर आप उत्तराखंड के आगामी एग्जाम से तो किसी भी प्रैक्टिस सेट के बैच से या ऑनलाइन कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy trick को डाउनलोड करके जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।